वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको comment section में जरूर बताना है भया हमने day two challenge complete किया नहीं किया तो बताओ भया हमने day two challenge complete नहीं किया लेकिन comment करना नहीं बूलना है clear है ठीके whatsapp group को जरूर जोइन कर ला ना क्योंकि वहाँ पे सारी important pdfs, notes, cd cell की तरब से कुछ भी update आती है कुछ भी notice आती है तो सबसे पहले whatsapp group पे share होती है सारी update, challenge के update, quiz के update सारी मैं whatsapp group पे डालता हूँ सारी free चीज़े आपको मिलती है तो whatsapp group को जरूर जोइन कर लें मिलता है तो आप cover up कर सकते हो, ठीके, आज हम बात करने वाले day 3 के बारे में आज मैं आपको 3 chapter बताने वाला हूँ उससे पहले day 2 के आपने quiz attempt की क्या, नई attempt की होगी तो app पे जाके quiz attempt कर लेना, उस quiz में खास बात क्या है उस quiz में खास बात यह है कि जो मैंने chapters आपको 3 chapter बताये थे कल, उन 3 chapters के मैंने pyq squeeze format में डाल दिये, ठीके, day 1 के भी डाले थे, day 2 के भी डाले थे, अभी मैं day 3 के भी डाल दूँगा, ये chapter जैसे ही, खतम होंगे आपके 3, ठीके, 9 बज़े आपको सबको app पे आजाना है, मैं questions जालूँगा आपको quiz के right answers देने, आपको इस competition में क्या सीखने को मिलेगा, आपके pyqs तो covered होंगे होंगे, साथी साथ आपको इक competition भी feel होगा, चलो यार मेरे साथ 1000 बच्चे और भी test दे रहे, ठीके, test नहीं quiz है basically, ठीके, quiz के format में आपके pyqs covered करा के ले रहो, तो app पे आना म ElectroStatic से आपकी 4 question आते हैं, हमने highly weighted chapter पहले हम cover कर रहे हैं, तो पहले आपको ElectroStatic आज पढ़ लेना है, पहले दिन में हमने rotation पढ़ा, उसके बाद KTG पढ़ा, आज हम Electro पढ़ेंगे, तीनों की तीनों chapter बहुत जादा highly weighted chapter है, ठीके, उसके बाद कल से हम थोड़ा सा shift होने व पहले एक चीज़ जरूर पूछ लेना कि उस crash course में 1500 से भी जाता PYQ solved है क्या, उस crash course में 11th प्लस 12th का syllabus covered है क्या, उस crash course में आपके important strategies दिये क्या, उस crash course में आपके formula sheet प्रोएड किये क्या, important notes प्रोएड किये क्या, आपको तुका strategies दिये क्या, नहीं दिये तो वो crash course मत लगान description box में लिंक दिये, chemistry के मैं बात करता हूँ, यह same crash course पढ़के C.E.P.P.G.G.G.P.H.D.P.I.D.K. जिसों मैं थोड़ो मल, DJ Sangwi और Top Pharmacy Colleges में बच्चे गए, आप भी जाओगी इस बात की मैं guarantee देता हूँ, chemistry की बात करता हूँ, chemistry में आज आपको पढ़ना है alcohol phenol ether, alcohol phenol ether पढ़ आपको in name reaction को learn करना है और आपको P.Y.Q.S. में आपको शाम में आपको दिख जाएंगे कि कैसे question आते है, clear बात है, ठीक है, next आपको maths में, maths में क्या पढ़ना है, उससे पहले आपको taste series जरूर लगा ले नहीं है, महाराश्रा में बहुत सारी taste series है, कईसे भी लगा सकते हो, at least 20 mocks आपको उसमें provide होने चाहिए, और 20 papers में आपको P.Y.Q.S. नहीं cover होने चाहिए, ठीक है, P.Y.Q.S. तो में आपको freely provide कर रहा हो, उसके लिए पैसे देने की जरूरत नहीं किसी कहो, ठीक है, उस 20 mocks test में 20 अलग-अलग question हो, मतलब 20 mocks test में हर एक question अलग-अलग होना चाहिए ठीक हर एक question का detail solution होना चाहिए, exam का तरम होने के बाद आपको percentile समझने चाहिए, आपको कितना score आए वो समझना चाहिए, उसमें आपको समझना चाहिए, कौन सा question गलत है, गलत है तो उसका सही approach क्या है, सही है तो उसका optimum approach क्या है, ये सब चीज़ आपको पता होनी चाहिए, अगर मैं कई से भी लगा सकते हो, ठीक है, लेकिन आपको सोच समझ के लगाने test series, ठीक है, description box में मैंने link डाल दी है, वो test series में से आपके most expected, मैं guarantee देता हूँ, 25% question आपको as it is test series से मिलेंगे, इस बात की मैं guarantee दे सकता हूँ, आपको trust नहीं होता, description box में मैंने link डाली है, मैंने student के reviews डाले, आप वहाँ से check कर सकते हो, मात करते है maths की, maths में आपको क्या करना है, maths में आज आपको पढ़ना है, lines and plane, ठीक है, line and plane क्यों पढ़ना है, इसके आपके 4 question बन जाते है, ठीक है, again highly weighted chapter आज हम cover कर रहे हैं, तो इसलिए मैं weightage की हिजाब से आपको बोल रहा हूँ, कल से हम थोड़ा टर्निंग पॉइंट लेने वाले है, तब आपको पता लगेगा कि हाँ, highly weighted के साथ साथ हमें, और भी easy chapter करने होते हैं, जहाँ पर easy marks हमारे convert होते हैं, ठीक है, तो आज आपको मैं, line and plane करना है, उसके बाद अगर biology की बात करूँ तो biology में आपको करना है, reproduction in plants, ठीक है, तो यही सारी चीज़े थी आज की वीडियो में, अगर वीडियो जेनियर अच्छा लगाओ तो like करो, चैनल पर नए होंगे, subscribe कर लेना, ठीक है, मिलता हूँ मैं आपको day 4 के challenge में, day 4 में हम बहुत यह अलग चीज़े करने वाले हैं, ठीक है, guarantee देता हूँ मैं आपक 99% एल ना की दूँगा, ठीक है, मिलता हूँ मैं आपको नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए सिया, bye-bye, thank you